हेलो दोस्तों, मैं हूं Rajat, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghumhaikisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि यहां पर यकीनन आप सभी के मन में सवाल आ चुका होगा। सभी लोग सवाल पूछ रहे हैं कि सई के लिए क्या कोई नया लीड एक्टर आने वाला है सीरियल के अंदर, क्योंकि हो ना हो आज रामनवमी है, जिसकी सबसे पहले तो आप सभी की ढेर सारी शुभकामनाएं। और सभी लोग चाहते हैं कि आज के इस पावन दिन पर जो है सीरियल से जुड़ी कुछ पावन पावन अपडेट मिल जाए, यानी कि बहुत ही अच्छी अपडेट मिल जाए, क्योंकि लोगों की दिली ख्वाहिश थी कि यहाँ पर विराट तो सई को बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करता है, तो सई के लिए कोई नया ही कैरेक्टर आना चाहिए, कोई नया किरदार आना चाहिए जो सच में सई को समझे, उस पर विश्वास करे, उस पर यकीन रखे और उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चले, चाहे सिचुएशन कैसे भी क्यों ना हो। और ऐसे में अब इस साथी के नाम पर जो है सई के साथ जो नाम जोड़ा जा रहा है, Ayesha singh के साथ जो नाम जोड़ा जा रहा है, वो कोई और नहीं बल्कि राहुल सुधीर का नाम है। जी हाँ दोस्तों, कल से ही आप सभी लोग जो हैं, आप में से बहुत सारे लोग जो हैं ये अपडेट शेयर कर रहे हैं मेरे साथ और पूछ रहे हैं कि क्या वाकई में ये अपडेट बिल्कुल सही है या गलत है, क्या वाकई में राहुल सुधीर हमें सीरियल ghumhaikisikeypyarmain में नजर आने वाले हैं, या फिर किस तरीके से वो सई की लाइफ में जो है अपने आप को इंपॉर्टेंट बनाने वाले हैं, किस तरीके से वो सई का साथ कंधे से कंधा मिलाकर लीड एक्टर, बतौर लीड एक्टर हमें देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों आप सभी को आज के इस वीडियो में इसके डिटेल में अपडेट देने वाला हूं, तो वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा। एंड यस, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल एंड आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़े सवालों पर मैं लगातार वीडियोस बनाता रहता हूं। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं सबसे पहले आने वाली स्टोरी लाइन के बारे में थोड़ा सा, और उसके बाद जानेंगे राहुल सुधीर के बारे में कि क्या स्टेटस उनके आने का, एंड अगर वो आते हैं तो उनका रोल क्या होने वाला है सीरियल के अंदर, किस तरीके से क्या विराट का किरदार हमेशा के लिए टाटा गुड बाय हमें कह देगा। क्योंकि यहाँ पर जैसे ये अपडेट आई थी बहुत सारे लोगों ने ये सवाल भी करने शुरू कर दिए कि क्या यहाँ पर विराट की हमें डेथ दिखा दी जाएगी, क्योंकि विराट एक तरफ है और दूसरी तरफ जो है राहुल सुधीर सीरियल में सई के लिए लीड एक्टर बन के आ जाए, तो दोनों को एक साथ स्क्रीन पर दिखाना किस तरीके से पॉसिबल है, तो ये सवाल भी चल रहा था। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि आने वाले एपिसोड के अंदर जो है सभी पहुंच चुकी है एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए पाखी और विराट की, जहां पर विराट जो है सभी को जो है काफी ज्यादा प्यार करता है, उसको पसंद करता है, तो ऐसे में सभी को वो किसी भी तरीके से उसकी डिसरिस्पेक्ट नहीं करने वाला है, क्योंकि विनायक की भी तो सई बहुत ही इज्जत करती है, उसे बहुत ही प्यार करती है, और इसी कारण सभी से भी उसका व्यवहार बहुत अच्छा है। क्योंकि यहाँ पर हम सभी को तो पता है कि सीरियल में विराट का किरदार बड़ा ही स्वार्थी टाइप का है, जहां उसे फायदा दिखता है वो वही चीज कर लेता है और उसके बाद तो अपनी मनमानी करता है, चाहे उसे बस से उतार कर गुंडागर्दी करनी हो, चाहे अपने लाखों का चेक फाड़ कर सई को देना क्यों ना हो। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सई पहुंचने वाली है चौहान निवास, और यहाँ पर दोस्तों लोगों की एक्साइटमेंट सई के वापस रिटर्न से नहीं बल्कि इस चीज से ज्यादा मुझे नजर आ रही है कि क्या यहाँ पर हरिणी और सई आपस में मिलने वाले हैं, क्योंकि हम सभी को मालूम है कि सई के अलावा जो अब धमाका कर सकता है सीरियल के अंदर वो कोई और नहीं बल्कि हरिणी का किरदार है। एंड हरिणी का किरदार स्टार्टिंग में आया था तो थोड़ा सा डिसअपॉइंट करने वाला लगा था, लेकिन राइट now जो किरदार जिस तरीके से उन एक्ट्रेस ने निभाया है एंड उन ज़्यादा एज भी नहीं है उनकी, उन्होंने निभाया है एंड वाकई में लोगों को काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है एंड लोगों को उनका किरदार काफ़ी पसंद आने लगा है। एंड सई के जैसा ही मिलता जुलता उनका किरदार है, तो यहाँ पर सई और हरिणी आपस में मिल जाती है तो डबल धमाका तो हमें सीरियल के अंदर डेफिनेटली देखने को मिलेगा, ये तो कंफर्म है। एंड सई यहाँ पर सभी को लेने जाने वाली है, तो इस मोमेंट पर आपको यहाँ पर हरिणी के साथ जो है सई का मिलना आपको देखने को मिल सकता है, जो कि वाकई में आपके लिए बेहतर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर बाकी लोग तो भवानी काकू के कहने पर थम जाने वाले हैं, लेकिन हरिणी को भला रोकने की हिम्मत किसमें है, और यहाँ पर भवानी काकू भी उसे नहीं रोक पाएगी। फाइनली दोस्तों यहाँ पर बहसबाजी के साथ ये सीन खत्म होने वाला है एंड किस तरीके से होगा पिछले दो तीन वीडियो में लगातार मैं आपको बता रहा हूं, नहीं जाना है आप लोगों ने तो वीडियो देख लीजिएगा, वहां पर मैंने आपको बताया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि यहाँ पर किस तरीके से जो राहुल सुधीर का किरदार है वो सीरियल के अंदर आने वाला है और आने भी वाला है या फिर सिर्फ और सिर्फ अफवाह है। तो दोस्तों आप सभी को यहाँ पर मैं क्लियर कर दूं कि राहुल सुधीर का किरदार जो है वो सीरियल में आते हुए आपको नजर आ सकता है। हालांकि दोस्तों फिलहाल उन्होंने किसी भी तरीके की शूटिंग शुरू नहीं की है और ना ही उन्हें सेट पर अभी तक देखा गया है, क्योंकि यहाँ पर सेट पर कोई भी एक्टर नया आता है और राहुल सुधीर तो काफ़ी जाने माने एक्टर है और आते हैं तो उनकी तस्वीर वीडियोज़ जो है वो आउट हो ही जाते हैं एंड काफ़ी सारे लोग जो है वो पता चल जाता है उन लोगों को कि वो आ गए हैं सेट पर एंड उन्होंने शूटिंग शुरू कर दी है। फिलहाल ऐसा नज़र नहीं आया है, लेकिन यहाँ पर पूरा स्कोप है राहुल सुधीर का सीरियल में आने का, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सई का जो लैंडलॉर्ड है वो मकान मालिक जो है वो यहाँ पर पूरी तरीके से राहुल सुधीर के तौर पर हमको देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों राहुल सुधीर तो उनका रियल नेम है एंड सीरियल के अंदर उन्हें कुछ अलग नाम से आपको दिखाया जा सकता है, जो कि सई के लिए एक सपोर्टिव पिलर की तरह होगा, क्योंकि सीधी सी बात है कि विराट जो है अपना एहसान जमाने की कोशिश करेगा सई के ऊपर उसे पैसे देकर या फिर चौहान निवास की जगह या फिर कोई और शेल्टर देकर कि सई के छत हो जाए बस रहने के लिए, क्योंकि यहाँ पर अगर उस, उस मकान का मालिक आता है तो सई यहाँ पर पूरी तरीके से बेघर हो जाएगी। लेकिन ऐसे में दोस्तों यहाँ पर राहुल सुधीर का जो किरदार है वो आपको पॉजिटिव देखने को मिल सकता है, सई के लिए एक सपोर्टिव पिलर के तौर पर देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पर आप सोच रहे हैं कि विराट का किरदार हमेशा के लिए चला जाएगा या फिर मिशन के दौरान निकल लेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, विराट को तो झेलना ही झेलना पड़ेगा। एंड ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सीधी सी बात और सच बात मैं जो आपको बताना चाहता हूँ एंड मेरे अकॉर्डिंग एंड जितने भी अपडेट्स आ रही है, जितने भी सोर्सेज है, सब के अकॉर्डिंग जो है इस सीरियल में लीड एक्टर विराट के अलावा कोई और नहीं होने वाला है। एंड सई फाइनली जो है वो विराट के साथ ही रहने वाली है, विराट के साथ ही अपनी कहानी को आगे बढ़ाने वाली है एंड उनकी लव स्टोरी, उनकी फिर से लव स्टोरी जो कंटिन्यू होने वाली है वो कुछ ही सप्ताह में आपको देखने को मिल जाएगी। ये सप्ताह तो मैं आने वाला नहीं कहूंगा, क्योंकि यहाँ पर तो विराट का मस्तिष्क ही काम नहीं करता है, वो उल्टी सीधी चीजें सोचता रहता है एंड मतलब कुछ भी करता है सीरियल के अंदर। फिलहाल तो साफ यही शब्द मैं बोलना चाहूंगा उसके लिए। एंड उसके बाद राहुल सुधीर की एंट्री होने वाली है तो फिर से जल बुनकर राख होने वाला है एंड सई के ऊपर धौंस जमाने वाला है, अपनापन दिखाने वाला है। लेकिन यहाँ पर साफ बात, जो सबसे बड़ा सवाल था जिसका जवाब देने के लिए मैं आज के इस वीडियो को लेकर आया था, वो ये है कि यहाँ पर विराट का किरदार खत्म नहीं होने वाला है सीरियल के अंदर से और लीड एक्टर राहुल सुधीर नहीं बनने वाले हैं। यहाँ पर नील भट्ट ही आपको सीरियल के लीड एक्टर के तौर पर देखने को मिलेंगे एंड सई के साथ कंधे से कंधा मिलाते हुए सीरियल की एंडिंग तक आपको देखने को मिलेंगे। अब आपको कितना डिसअपॉइंट, कितना पसंद है विराट का किरदार, ये आप लोग डिसाइड कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मैंने आपको बताया आपके सवाल का जवाब जो कि आप लोग बहुत सारे लोग पूछ रहे थे। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड है इस ट्विस्ट के लिए एंड क्या आप चाहते हैं कि राहुल सुधीर को लीड एक्टर बनाया जाए एंड विराट भाई साहब को नील भट्ट को भेज दिया जाए कि आप अपना काम करें या फिर दूसरा सीरियल ज्वाइन करें। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल है आपको तो instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। कोई भी सवाल है तो instagram पर शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।